सिख्षा की गुणवक्ता में सुधार और विद्यार्थियों के कल्यान के लिए राजी में उच्च एवं तक्निकी सिख्षा विभाग की और से कई योजनाव का संचालन किया जा रहा है विभाग के प्रधान सचीव राहूल पुरवार ने आज सूशन भवन में आयजित प्रेस कॉन्फरेंस को संभोधित करते हुए बताया कि गुरुजी स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना के माध्यम से बार्भी पास विद्यार्थियों को सिर्च सेक्षिनिक संस्थान म दाखिले के लिए चार प्रसारित ब्याच दर पर 15 लाक लोन देने का प्रधान किया है सरकार की और से चलाई जारही एक लव्य प्रसिक्षन योजना के माध्यम से बैंक रेल्वी और आयोग की तयारी करने वाले विद्यार्थियों को फ्री कोचिंग की विवस्था दी जा किया है प्रधान से चीव ने बताया कि राज्य में अनुसंधान नवचार उधमिता और कौशल विकास के साथ रोजगार परक्सिक्षा पर विशेश बल दिया जा रहा है उन्होंने बताया कि आने वाले तीन वर्षों में राची विश्व विद्याले का अपना एक नया कै जबकि जमशेटपूर में राज्य का पहला ट्राइबल उन्वरसिटी बनाने की तैयारी चल रही है राज्य में नीजे विद्याले पारदर्श रूप से काम कर सके इसके लिए सरकार मॉडल उन्वरसिटी एक्ट लाने वाली है आये सुनते हैं क्या कुछ आया है नया एक जो आधन के बारे में जानकरी दूँगा उसके बाद में जो पॉलिसी फ्रेम वर्क से लेटर संबन के रिपॉजन है उसके बारे में बताएंगे तो सबसे पहले जो लोग कल्यार से संब्देते योजना हैं उसमें महत्तपूर्ण योजना जो आप अभी सुन रहे हैं आजकल की वह गुरुजी स्टुडेंट क्रेट कार्ड योजना ये अपने आपमें एक नई तरह की योजना है जो की पहले दो राज्यों में प्रार्रम क किया गया था पश्चम मंगाल वा भीहार में लेकिन उन दोनों को स्टडी करके और जो भी जो गैप से उसको ध्यान में रख करके हम नहीं जार्खन के लिए स्कीम को तयार किया है इस स्कीम के तहत में जो बच्चे ट्वल्ट पास करने के बाद में उच्छे सिच्छा के ल तरह भी गजास है रखक देखर्व करीचे कर cabbage जो अएसे बच्चे जो कि पूरे अधेस में जो ranking होती है उसमें जो institution का rank है वो 200 के अंतरकत होगा या domain specific में domain means या to engineering या medicine या और particular field में उसका ranking 100 के अंतरकत में होगा या NAC जो grading है वो AAC उपर होगा उस institution में जो बच्चे admission लेंगे उनकी लिए ये scheme रहेगा इसमें 15 लाख रुपए तक का loan देने का प्रावधान है जो की बैंकों की माध्यम से जो ये सुविधा उप्रब्द कराई जाएगी जो खास बात है कि जो student है उनको ये सुविधा चार प्रिस्ट सिंपल इंट्रस रेट पर इसुद्धा उप्रब्द होगी और उनकी जो पढ़ाई के दौरान तीन जो चार साल का जो प्रोग्राम होगा उसमें उनको पैसा नहीं देना है उनको रिकवरी इमाई स्टार्ट नहीं होगी जब उनका कोर्स पूरा हो जाएगा उस इसमें इस्ट्यूशनल फीस जो होती है इस्ट्यूशन की वह तो सामिल रहेगी इसके सावे नौन इस्ट्यूशनल एक्सपेंडीचर होते हैं उसका भी क्वांटम सामिल है अभी जो इसका स्टेटस है यह स्कीम ऑलरी लॉंच हो चुकी है और आप लोगों ने देखा है कि अभी सरकार का कारिकरम चला था आपकी सरकार आपकी दोड़ार में इसमें करीब बहुत सारी अप्लिकेशन भी आई हुई हमारे पास के लिए अभी इसका जो पोल्टल बना रहे है यह पुरा ऑन्लाइन सिस्थम से लागू होगी और इसमें पोल्टल का निर्माण कार जार साइए उनकी इंट्री स्टार्ट हुजाएगी और उमीद करते हैं कि अगले साल जो बच्चे अड्मीशन नेंगे इन इस्टूशन ने उनको यह सुझा स्कीम की सुझा प्राक्त होगी दूसरी योजना है जो है कि एकलब प्रसेशन योजना है कि जो जो पढ़ाई करने के सब्सक्राइबाद में बच्चे लोग जो कमटीशन की तैयारी करें लेकिन फिर भी सोचता हूं आपको लग्सा सेयर कर देता हूं एक है सीम फैलोसिप स्कीम फॉर एकडेमिक एकसिलेंस इसका जिसमें पांच कंपोनेंट है मैं जो विशेश तोर से दो तीन कंपोनेंट के जो हाई मेरिट के बच्चे होते हैं उनको जीयर अरफ मिलता है जूनियर रिसर्च फैलोसिप मिलता है और वह करीश साड़े बतेसजार का था अभी बढ़कर के साथ 48 जार हो गया है लेकिन अभी जो इस पर स्टार किया था साड़े बतेसजार था और जो जीयर अरफ नहीं जीयर नहीं पान्ट आände हैं यहाम को नेट कॉलिफाइद हैं जिनको मिल रहा है या स्टेट का जो होते हैं जो से gragan करने जारहे है जहरकन लिजियर कर लेंगे बले यह जीयर आफ नहीं मिल पा रहा है इनको भी लोग कराum के लिए हम दिहमें इसमें हम लोग 25,000 रुपय का कंपोनेंट है जो लोग नेट कौलिफाइड है और जो जेट कौलिफाइड होंगे इनके लिए 22,500 रुपय का पर मंत का स्कौलिशिप का प्राफाइड कर रहे हैं जो सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है दूसरे देने जो जो अच्छे इंस्टुइशन के साफने सब्सक्राइड की सब्सक्राइड के जाना चाहते है और तो आज कि समें में कोई हमारा पाइड स्खीम को सब्सक्राइड हो को passieren की जाना जाना चाहता है हमारे पास कोई सुविधाय नहीं है और उसकी कारण से काफी लोग नहीं जा पाते हैं उसको प्रोसाहित करने के लिए हम लोगोंने रखा हुए ट्रवल ग्रांट पर प्रेपर प्रेजंटेशन के लिए जिसमें जो बाहर इंडिया से बाहर जो अच्छी अधर में टॉप फंडर्ड रैंकिंग एंस्ट्यूशन में प्रेजंटेशन देना चाहते हैं उनको 50,000 रुपए की सुविधा दी जाएगी इसके लावा जो महत्तवपूर्ण है कि जो अच्छे मेरेटोरिज बच्चे हैं उनको लोग लोग लास पढ़ाए के दरानी टीचींग असिस्टेंश कर सतä है उनको सभी मिलेगी जो की हर एक समस्टर में एक समस्टर के भई होगी 15 रुपए पर मन्त के साब से पॉलिटैक्निक में और अडरीजूट कॉलेजजीज में 2000 रुप के लिए या रेलवे रिकूट्मेंट बोर्ड या स्टाप सेलेक्शन कमिशन से सम्मादित जॉब प्राप्ट करने के लिए जो कोचिंग करते हैं तो उसमें राजसरकार का यह नंड़ा है कि स्कीम के माध्यम से हम कोचिंग कराएंगे कोचिंग के साथ साथ में राजसरकार के द्वारा उनका मंत्री अलाउंसे से 25 रुपे उसको भी सुविधा उनको प्लब्ड कराई जिए कि इसके लिए जरूरी है कि जारखंट से यहां पर से ट्वल्थ पास होना उसके लिए कंपल सरी है जरूरी है और इसमें जो हम लोग ने किस्टीमेशन रखाएंगी करीब करीब हम लोग 25 इंस्ट्यूशन को इंपैनल करेंगे इन अलग अलग कंपीशन के लिए और करीब 27,000 बच्चों के इसके में भी हमारा जो स्कीम है लॉंच की दिसम पे है कि लॉंच इंद सेंस की इंपैनल जो इस् से हमारा पोल्टर लेडी हो जाएगा स्क्रीनिंग स्टाल्ट हो जाएगा और जो बच्चे स्क्रीनिंग के बाद जो बच्चे होंगे वह अपना जिस कोचिंग में जो इंपैनल इंस्ट्यूशन है उसमें अनमीशन लेकर कि वह सुन्धा का अलाव उठा सकते हैं दूसरा ह कि इस इस में डिप्लोमा के बाद में बच्चों लोग्डिश्ट में क्यों होता है कि यो ब्यूपीटि के साथ में बौल्ड़ 音ंडिया कर दो बदो सब्सक्राइब करें लोग अलग तरह की इंडस्ट्री में इंडस्ट्री रिकार्मेंट के साथ सो ट्रेनिंग कर सकें बाद में उनका प्लेस्मेंट होने का भी इसको बढ़ जाता है कि यह सुविधा सिर्फ जो टेक्निकल इस्ट्यूट से पच्छे पढ़ रहा है उनके सकते हैं इस अपरिडिसिट का फायदे दो फायदे हैं एक तो बच्छों को बच्छे पास आउट के निकल रहे हैं उनको इन हैंडर ट्रेनिंग मिल जाएगी और जो आज किसमें पता है कि कॉलेज में थोड़ी से वेकेंसी ज्यादा चल रही है उसको उसमें भी हैल्प मिल जाइंगी इसमें दो तरह से युव गोगा आप्रॉक्सिमेटवी बारहा हजार उपय पर हमनत की साटवी को सुन्दा बिलें जिसमें चारह जार पांतसोर रुपे माराज सर्कार की सामिल रह बहुत होगा निक बारह है उसमें 864 को हमो करीछा मिल जाएगी इस तरह कि में बच्चे एक साल का करते हैं उसके लिए साल अमनों एक एडवांस अप्रेंटिस्ट कराया है कि एक साल आप और रह करके महाँ पे जो लाब रोड़ेटरी से टेक्निकल इस्टूशन में और जो मसीनों का में जो स्किल होनी चाहिए वो ले सकते हैं इसमें जो बारा हजार क पूरा 10,000 रुपए जो डिपलोमा होलडर है और 15,000 रुपए जो इंजिनरिंग रेजूट है उनको यह एडवांस अपनिटिस्टिपका है कि पूरा कंपोनेंट रासरकार के द्वारा वारित कि पूरा जो खर्च होता है और रासरकार भाहन करती है और दूसरा अफिलेटे पर के घे लिए और अफिलेटे तो इसमें जो तुम्परेरी होता है और आपिलेशन के नया रूर्स बन रहा है जो कि फारि चेज में है कि कैसे ट्रांस्परेंट तरीकिएसे आपिलेशन का प्रॉसस किया जाएगा चैनलनाइन पोटल के माद्देंसे वह भी प्रक्रिया न कि नहीं होता था अभी हम लोगों ने इस साल से जो किया प्रादम किया है कि जितने पर्मानेट अफ्लेटेट कॉलिज है जाता मुझे नंबर याद है 69 है कोई मिले करेक्ट करेगा यह नंबर में कोई पर रहता है 69 कॉलिज है उसमें हम लोग यह क्वालिटी से लिंक कर दिया उनका इसमें जो अभी ग्रांट मिलती है उस को हम लोगने तीन कैटेगरी में जिनका ने जुक्तिय में उनको जो 16 इसhl toe ने कि पांच साल तक यह सविधा पर्मानेट आफलेशं बाटा है जिनका A-grade NAC में A-grading आया इस्टूशन उनको जो अभी current मिल रहा है उसका six time से जाड़ा six time के आसपास उनका grant मिले लगेगा इनका B के आसपास होगा, उनको 4 ताइमस का आसपास होगा, जो C होगा उनका 2 टाइमस होगा, लेकिन ये एक सब्जेक्ट्ट्व कंडिशन है कि पांच साल तक ये सुविधा पर्मानेंट अफ्लेशन की उन्हीं को मिलेगी जो B अप B प्लस है, चुकि पहले से अफ्लेटिट ये गरांट का प्रावधान किया रहा है, जो इस फिनांसी अलियर से प्रारम बोल जाएगा.